नमस्कार दोस्तों, मैं हूं doctor Amit Maheshwari, international business trainer, corporate trainer and motivational speaker. आप सभी का स्वागत करता हूं बिजनेस डेवलपमेंट के इस सीरीज में। फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग ये जानना चाहते हैं कि कंपटीशन के इस दौर में किस तरह से अपने Consumer के माइंड में अपने प्रोडक्ट को फीड किया जाए ताकि वो हमेशा आप ही का प्रोडक्ट खरीदे। तो यहाँ ध्यान रखने वाली बात यह है कि मार्केट में तीन तरह के क्लाइंट होते हैं, brand conscious, quality conscious and price conscious. ज़्यादातर ये देखा गया है जहां प्राइस कॉन्शियस Consumer होते हैं वहां पर उनका एक ही लक्ष्य होता है कि वो प्रोडक्ट सस्ते से सस्ते रेट में उन्हें मिल जाए, जिसकी वजह से वो मार्केट में किसी एक ब्रांड को नहीं खरीदते बल्कि प्राइस का कंपैरिजन करके जो प्रोडक्ट का प्राइस सबसे सस्ता होता है वही प्रोडक्ट खरीदते हैं। और दूसरा जो Consumer होता है वो होता है क्वालिटी कॉन्शियस। इसको ब्रांड से कोई लेना देना नहीं होता, इसको प्राइस का भी कोई बहुत बड़ा मैटर नहीं होता, लेकिन ये Consumer या ये क्लाइंट हमेशा प्रोडक्ट की क्वालिटी को फोकस करता है। वो दो ब्रांड्स, तीन ब्रांड्स, चार ब्रांड्स और बहुत सारे ब्रांड्स के बीच में कंपैरिजन करता है, जिसकी क्वालिटी सबसे बेस्ट हो उसी से वो प्रोडक्ट खरीदना पसंद करता है। इसीलिए अगर आप एक क्वालिटी प्रोडक्ट बनाते हैं तो आपको ज़रूरत है अपने Consumer के माइंड में अपने ब्रांड को फीड करने की। और तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट जो कस्टमर है वो है ब्रांड कॉन्शियस। उसको इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि किस प्रोडक्ट की क्वालिटी क्या है, वो तो एक पर्टिकुलर ब्रांड के प्रति लॉयल कस्टमर होता है और हमेशा अपनी मार्केट में उस ब्रांड को खरीदना पसंद करता है जो उसके माइंड में फीड होता है। बहुत सारे लोग जो अपने बिजनेस में प्रीमियम मार्जिन कमाते हैं उनको ये पता होना ज़रूरी है कि किस तरह से ब्रांड के लिए लॉयल कस्टमर तैयार किए जाते हैं। फ्रेंड्स, इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी प्रोडक्शन यूनिट छोटी है या बड़ी, आपके व्यापार का आकार छोटा है या बड़ा, यदि आप अपने Consumer के माइंड में अपने प्रोडक्ट के लिए जगह बना सकेंगे, उसके दिल में प्रोडक्ट के लिए एक जगह बना सकेंगे, तो आप आसानी से उस क्लाइंट के साथ डील कर सकते हैं। और यहाँ पर हर ब्रांड का एक प्रीमियम प्राइस होता है, इसीलिए यदि आप ब्रांड कॉन्शियस कंज्यूमर्स के साथ काम करना चाहते हैं और अपने ब्रांड को, अपने प्रोडक्ट को एक ब्रांड इमेज देना चाहते हैं, तो ज़रूरत है ब्रांड कॉन्शियसनेस को समझने की और ब्रांड किस तरह से मार्केट में एस्टेब्लिश किया जाता है इस बात को समझने की। यहाँ मैं आपको दस ऐसे उदाहरण बता रहा हूँ जिसमें आपको लगेगा कि ये ब्रांड तो International brand है, लेकिन आपको जान के आश्चर्य होगा उन लोगों ने सेम इंडस्ट्री में, उन कंपनीज ने सेम इंडस्ट्री में अपने ब्रांड की पोजीशनिंग और डिजाइनिंग इस तरह से की जो International लुक देता है और साथ ही साथ कंज्यूमर को उस ब्रांड के प्रति लॉयल बनाता है, जिसकी वजह से प्राइस का कंपटीशन खत्म हो जाता है। क्वालिटी हमेशा बेस्ट रखनी चाहिए ताकि बेस्ट क्वालिटी पर ही कंज्यूमर एक ब्रांड के प्रति लॉयल बने। तो आज मैं आपको बताता हूं ऐसे ब्रांड जो Indian brand हैं लेकिन उनकी Brand Positioning International है। मेड्यूरा फैशन एंड लाइफस्टाइल का ब्रांड Peter England, जो देखने में एक फॉरेन ब्रांड लगता है, ये Aditya birla Group का Indian brand है। इंडिया के पौंडीचेरी का एक ब्रांड जो International लेवल पर लीड करता है वो है हाई DESIGN, जो Leather accessories का ब्रांड है और साथ ही साथ ये पूरे वर्ल्ड में 24 कंट्रीज से ज़्यादा में अपने आप को ऑपरेट करता है। कैंडॉन वाइन, जो देखने में एक International वाइन लगती है, वो इंडिया का एक ब्रांड है जो स्पार्कलिंग वाइन प्रोड्यूस करता है और पूरे वर्ल्ड में ये प्रोडक्ट इंडिया से डिस्पैच होता है। LOUIS PHILIPPE, जो एक International ब्रांड लगता है, ये ब्रांड इंडिया का ब्रांड है। Aditya Birla Group is the owner of this brand. Monte Carlo, जो वुलन क्लोथिंग में एक International ब्रांड की तरह से अपने आप को रिप्रेजेंट करता है, वो हिंदुस्तान के Ludhyana का एक वुलन कंपनी का ब्रांड है। FLYING MACHINE, जो डेनिम क्लोथिंग में डील करता है, वो अरविंद मिल का ब्रांड है। METTAS LIFESTYLE, जो स्टेनलेस स्टील मॉड्यूलर किचन का ब्रांड है, जो ग्लोबल अपनी प्रेजेंस रखता है, वो इंडिया का ब्रांड है। DA MILANO, जो हाई एंड Leather accessories में एक रेनाउंड ब्रांड है, ये ब्रांड भी इंडिया का है। ALLEN SOLLY, जिसको आप इटालियन ब्रांड समझते हैं, वो ब्रांड भी इंडिया का ब्रांड है। और हमारे देश में सबसे ज़्यादा फेमस बाइक ROYAL ENFIELD, ये भी इंडिया का ब्रांड है जिसकी प्रेजेंस वर्ल्ड वाइड है। And the next that is LA OPALA. ये एक फ्रेंच नेम है, लेकिन इस नाम को देखकर आप भ्रमित ना हो, ये ब्रांड भी टेबलवेयर का, क्रॉकरी का Indian brand है जो हाई एंड डाइनिंग क्रॉकरी को रिप्रेजेंट करता है। फ्रेंड्स, इन सभी ब्रांड्स के बारे में जानकर कि ये इंडिया के ब्रांड हैं, आपको भी ये विश्वास हो गया होगा कि आप भी अपने प्रोडक्ट के लिए अपनी ब्रांड की पोजीशनिंग वर्ल्ड वाइड कर सकते हैं। ज़रूरत है तो सही Brand Positioning की, brand advertisement, brand marketing, brand endorsement. इसीलिए ज़रूरत है आपको अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को डेवलप करने की, अपने ब्रांड की इमेज मार्केट में स्टैंड करने के लिए Brand Positioning करने की। फ्रेंड्स, अपने बिजनेस के डेवलपमेंट को लेकर यदि आपके मन में कोई भी प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में लिखकर मुझे ज़रूर बताएं। इस चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि बिजनेस की अपडेट इंफॉर्मेशन आपको रेगुलर मिलती रहे और इस वीडियो को अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर करें ताकि आपके फ्रेंड्स भी एक अच्छा बिजनेस एस्टेब्लिश कर सकें और आपके सराउंडिंग एक पावरफुल बिजनेसमैन एंटरप्रेन्योर्स का ग्रुप हो। तो जय हिंद, जय भारत।